नमस्ते, आप सब का वेलकम है सिमरन की रसोई में आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जारे एक ऐसा लच्छा पराठा जिसको आपको देखते ही ना खाने का मन कर जाए ये लच्छा पराठा है ना अचार, दही, चाए, कॉफी या फिर कोई भी सबजी के साथ इतना बढ़िया लगता है ना बस आप एक पर देख लीजे और बना लीजे तो लच्छा पराठा बनाने के लिए एक बाउर ले ले और इसके अंदर हम डालेंगे दो से तीन कटोरी गीहों का आटा गीहों का आटा डालने के बाद इसके अंदर हम डाल देंगे स्वात के अनुसार नबक और आदी चोटी चमस तेल अब तेल की जगह पर गी का भी इस्तमाल कर सकते हैं और बस थोड़ा सा मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा करकर पानी डालेंगे और आटा गुन लेंगे तो यह जो अच्छा पराट है न इसका आटा आटा आपको वैसा ही लगाना है जैसा आप नॉर्मली जो गीहूं के आटा की रोटी बनाते हैं वो जो उसके लिए आटा गुनते हैं बस वैसा ही आटा लगाना है नहीं जादा सक्त नहीं जादा नरब मीडियम सॉफ्ट आटा गुन लीजे फिर थोड़ा सा तेल लगा कर इसे अच्छे से आपको और मसल ना है देख सकते इस तरह से आटे को थोड़ा सा तेल या फिर गी लगा कर अच्छे से मसल लीजे फिर उपर से हम थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसे ढखकर हम 5-10 मिंट तक रख देंगे यहां अच्छा बस निकाल लोई निखा लिए दोनों तरफ की घील लगा लीजिए और आपको इसे बेल लहें नहीं जादा मोटा पतला मीडियम इस तरह से बेल लेके बाद अब हाथों की मदद से ही तेल लगाएंगे हाथों से इसलिए ताकिन हर किनारा पर अच्छे से लगे उसके बाद सूखा गियूं काटा छिड़क लेना और इसे भी अच्छे से फैला लेना है अब या फिर नाइफ ले लिजए यानि कि चाको या तो फिर अनि लभी लमभी तर्क ट्रीर रॉपर करों को जब लेना है दुक्ते से बीम और बेल नाहीं कि किनार को दबाते नहीं थोड़ा स प्रस है लो तरह से हल्यूंको हाथ से हलके हलके बेलन से आपको बेलना है जादा जोर से नहीं ने तो इसकी जो देख सकते हैं इसकी जो परते न वो दब जाएगी तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें फिर अच्छे करम तबे पर डाल दे और जैसे यह हलका हलका सिखना शुरू हो जाए न पराठा तो आप इस करते हैं तो बस दोनों तरब से अच्छे से लगा लीजे और आपको इसे अच्छे से से शेकना है क्योंकि देखें लच्छा पराठा है ना यह देख सकते इस तरह से बेलने के बाद ना थोड़ा सा मोटा होता है तो कहीं से यह कच्छा ना रहे तो इसके जो साइट से उस अच्छे से प्रैस कीजिए और असे स्तेक लेजए देख साथ इसकी जो पड़ते कितनी बढ़ा लग रही है और यह बहुत अच्छा लगता है जाप इसे आचार यह फिर दही चाई साथ ले या फिर कोई भी ग्रेवी वाली सब्जी या फिर सुकी सब्जी के साथ ले सबी के ट्राइ कीज़ेगा और मुझे कमेंट्स में बताएगा कैसी लगी रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीज़े शेर कीज़े अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले आज के लिए बस इतना ही थांक यो फ अच्छी